चेहरे के ऊपर की झाइयाँ, पिंपल्स के दाग धब्बे और चेहरे का कालापन, स्किन टैनिंग सारा का सारा खींचकर बाहर निकाल देगी। थ्री इन वन घरेलू home remedy, जिसमें हम घर की सिर्फ और सिर्फ तीन चीज़ों का यूज़ करेंगे और एक भी रुपया खर्चा नहीं होगा। साथ ही में आप इसे स्क्रब की तरह भी यूज़ कर सकते हो, फेस पैक की तरह भी यूज़ कर सकते हो और ये आपका फेस वॉश भी बन जाएगा। मतलब थ्री इन वन आपका फायदा होने वाला है। एक बार जरूर ट्राई करके देखिए। वीडियो को पूरा डिटेल से स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। हर स्किन टोन के लिए, हर स्किन टाइप के लिए ये सूट करेगा और कितनी भी स्किन सेंसिटिव हो तो भी आप इसे यूज कर सकते हो, क्योंकि इसमें कोई भी हार्मफुल केमिकल नहीं है, सारी घर की चीजें हैं। तो यहाँ पे हमें चाहिए दो चम्मच मसूर दाल और दो चम्मच चावल। यहाँ पे हम चावल और दाल का इसलिए यूज़ कर रहे हैं क्योंकि इसमें anti bacterial and anti fungal, antioxidant जैसे प्रॉपर्टीज़ बहुत ज़्यादा होते हैं, जो कि हमारे स्किन को बहुत अच्छे से ग्लोइंग बनाते हैं, साथ ही में दाग धब्बों को हटाते हैं और अगर आपकी स्किन लूज़ हो रही है उम्र की वजह से तो उसे भी टाइट करने में काम आते हैं, साथ ही में स्किन टैनिंग को बहुत ही अच्छे से निकालते हैं। तो इसलिए हमें दाल और चावल का ज़रूर यूज़ करना है। तो दो दो चम्मच मैंने इसे लिया है, आप ज़्यादा भी इसे बनाकर रख सकते हो। तो यहाँ पे हमने कढ़ाई को गर्म करने को रखा था और इसके अंदर डालना ही है दाल और चावल, दोनों एक साथ डाल के अच्छे से चलाते हुए हम इसे थोड़ा सा भून लेंगे। याद रखें इसे हमें जलाना नहीं है, ना कि रेड करना है, हल्का सा भूनना है, गर्म करना है, जिसमें कि जो चावल है ना आप देखोगे अभी ट्रांसपेरेंट दिखते हैं और हल्के से सफ़ेद दिखने लगेंगे, तभी हमें गैस को बंद करना है। तो आप देख सकते हो और हल्के हल्के से इसमें से खुशबू भी आने लगती है। तो बस हमें इसी पॉइंट पे गैस को बंद कर देना है और इसे हम थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। और हाँ, आप ये वीडियो किस गांव से या शहर से देख रहे हो मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए, ताकि मेरा वीडियो कहाँ कहाँ पहुँचा मुझे पता चल सके। कढ़ाई गर्म थी तो मैंने और इसको थोड़ा सा चलाया ताकि और अच्छे से ये भुन जाए और देखिए बहुत अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। अब देखिए इसे हम थोड़ा ठंडा होने के लिए साइड रखते हैं। जैसे ये ठंडा हो जाएगा तो एक कटोरी में निकालते हैं। और यहाँ पे आपको इसे अगर ज़्यादा बनाना है तो आप बना सकते हो और साथ ही में अगर यहाँ पे आपको मुल्तानी मिट्टी का यूज़ करना है तो आप कर सकते हो। इसमें दो चम्मच के करीब आप मुल्तानी मिट्टी डाल दीजिए अगर आपको डालनी है तो। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको मिक्सी जार में डाल दिया है। इसे हमें अच्छे से घुमाना है, एक से दो बार आप घुमाइए तो ये इसका पाउडर बन जाता है। अगर यहाँ पे ये बहुत फाइन पाउडर नहीं बन रहा है तो हमें क्या करना है, इसमें डालना है थोड़ा सा पानी। और पानी देखिए बिल्कुल थोड़ा सा डालना है, जैसे आधा या एक चम्मच के करीब। और यहाँ पे हमें इसे बिल्कुल पाउडर आटे जैसा नहीं बनाना है, इसको हमें रखना है दरदरा। जैसे मार्केट से आप स्क्रब लाते हो ना, हल्का सा दरदरा होता है, तो उसी हिसाब से हम इसे रखेंगे। ज़्यादा मोटा भी नहीं और छोटा भी नहीं, क्योंकि अगर बड़ा आप रखोगे तो हमारे स्किन को ये चुभेगा, तो इसीलिए हमें इसे हल्का सा दरदरा रखना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो पानी डालने के बाद ये बिल्कुल तैयार है।
अगर आपको इसे महीने दो महीने के लिए बना के रखना है तो याद रखिए इसमें पानी का बिल्कुल भी यूज़ ना करें, इसे बिल्कुल ड्राई इसे मिक्सी में पीसना है और दरदरा रखना है। और मेरी गारंटी है आप इसे ज़रूर महीने दो महीने के लिए बनाओगे या फिर ख़त्म होने के बाद दोबारा बनाओगे, इतनी अच्छी इसमें खुशबू आती है और अमेजिंग रिजल्ट मिलता है। और बिल्कुल फ्री में बन रहा है केमिकल वाला फेस पैक, स्क्रब और फेस वॉश की तो बिल्कुल छुट्टी हो जाएगी, इतना कमाल का रिजल्ट मिलेगा। और इसके बाद देखिए यहाँ पे हमें डालनी है थोड़ी सी हल्दी और हल्दी डाल के हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। जैसे कि मैंने कहा अगर आपको बहुत दिनों तक रखना है तो इस तरीके से हल्दी डाल के आप ड्राई स्टोर करके रखिए। फिलहाल तो देखिए मेरा पंद्रह दिन का खत्म हो गया था तो दूसरा मैंने बना लिया है। तो यहाँ पे मैं पंद्रह दिन का ही बनाती हूँ क्योंकि फ्रेश बनाना, फ्रेश यूज़ करना ज़्यादा ईजी रहता है और बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। और इसे हमें ड्राई यूज़ नहीं करना है, हल्का सा हम इसे गीला भी करने वाले, तो इसलिए मैंने इसको भरा है जार के अंदर। चाहो तो आप कटोरी में ही ये पूरी प्रोसेस कर सकते हो। तो जार के अंदर चम्मच इजीली जाता है, तो मैंने इसी के अंदर सोचा है कि रोज़ वाटर डालूंगी। अगर आपका जार छोटा है तो आप इसे कटोरी में पहले अच्छे से रोज़ वाटर डाल के मिक्स कर दीजिए। उसके बाद आप किसी भी अच्छे से ढक्कन जो बंद होता है ना उस जार में भर के रखिए। कोई भी खाली बोतल का भी आप यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए रोज़ वाटर मैंने इसके अंदर डाल दिया है। अगर आपके पास रोज़ वाटर नहीं है तो यहाँ पे आप नॉर्मल वाटर का भी यूज़ कर सकते हो। बस आपको इस बात का ध्यान रखना है, ये जो कंटेनर है ना जो हमने भर के रखा है ये पूरा क्रीम, इसको आपको रखना है फ्रीज के अंदर। फ्रीज से आप जैसे ही निकालोगे यूज़ करोगे फ्रीज के अंदर रख दीजिए। पंद्रह दिन बाद आप इसे बिल्कुल यूज़ ना करें। पंद्रह दिन तक बना के रखिए, दो दो चार चम्मच का बना के रखोगे तो पंद्रह दिन के लिए काफ़ी हो जाएगा। उसके बाद फ्रेश बनाइए, फ्रेश यूज़ कीजिए पंद्रह दिनों तक अगले। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमें इसे ज़्यादा नहीं लगाना है। हर बार के यूज़ के लिए मैं आपको दिखाती हूँ कितना बस यहाँ पे हमें इसको लेना है। तो देख सकते हो ज़्यादा पतला और ज़्यादा गाढ़ा भी मैंने इसे नहीं किया है, बिल्कुल ठीक रखा है, क्योंकि जब भी हम इसे यूज़ करेंगे तो ये बिल्कुल गिरेगा नहीं और हमारा काम नहीं बढ़ेगा। चाहो तो आप इसे ड्राई रख के ही हर बार थोड़ा सा ड्राई पाउडर लेके भी हल्का पानी से गीला करके यूज़ कर सकते हो, पर वो कैसे थोड़ा मेसी हो जाएगा, इधर उधर गिरने लगेगा लगाते टाइम, तो इसीलिए मैंने हल्का सा इसका पेस्ट बना लिया है। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे यूज़ करना है। तो देखिए बस इतना सा हमें लेना है हर बार के लिए और लेके हमें फेस के ऊपर इस तरीके से अप्लाई करना है। जैसे दिन में आप इसे कभी भी यूज कर सकते हो, और अगर आपको दिन भर टाइम नहीं मिलता है तो आप रात को सोने से पहले कीजिए या सुबह उठने के बाद कीजिए, जिससे कि आपको टाइम भी रहेगा और आप इजीली कर पाओगे। दिन में एक बार इसे ज़रूर लगाना है। इस तरीके से लगा के रखिए, पाँच मिनट लगा के छोड़ना है। और थोड़ा सा चाहो तो आप इसको पानी डाल के गीला करके भी लगा सकते हो। और पाँच मिनट लगाने के बाद हमें क्या करना है, हल्की हल्की मसाज करते हुए इसे फेस के ऊपर हाथों को चलाते हुए हल्का सा रगड़ना है, ज़्यादा प्रेशर देके बिल्कुल नहीं, हल्की हल्की मसाज करते हुए हम इसे इस तरीके से यूज़ करेंगे तो ये हमारा स्क्रब हो जाएगा। ज़्यादा नहीं, 10-15 सेकंड बस आपको इस तरीके से हल्की हल्की मसाज करनी है और इसके बाद पानी से वॉश करना है। और याद रखिए अगर आपको इसे दिन में दो बार भी लगाना है तो आप आराम से लगा सकते हो। जैसे आप फेस वॉश दो बार लगा के फेस वॉश करते हो और अदर टाइम जैसे पानी से फेस को वॉश करते हो तो दो टाइम फेस वॉश की जगह आप ये वाला पेस्ट यूज़ कीजिए, जिससे कि आपका फेस वॉश भी हो जाएगा और अच्छे से आपका स्किन भी ग्लो करने लगेगा। साथ ही में अगर आपके चेहरे पे झाइयाँ हैं, दाग धब्बे हैं पिंपल्स के, वो भी निकल जाते हैं, स्किन टाइट हो जाती है, ग्लास स्किन ग्लोइंग स्किन हो जाती है। तो देखिए कमाल का रिजल्ट मिलता है। मैं बहुत दिनों से इसे यूज़ कर रही हूँ, तो आप देख सकते हो मेरे चेहरे पे एक भी पिंपल का दाग धब्बा आपको नहीं दिखेगा। स्किन बहुत अच्छे से ग्लोइंग है और साथ ही में स्किन टाइट भी है। ज़रूर ट्राई कीजिए। यहाँ पे मैं टिश्यू पेपर को थोड़ा गीला करके आपको साफ करके दिखा रही हूँ। अभी मैं यहाँ पे इसको अच्छे से पानी से वॉश करूँगी। बहुत ही कमाल का रिजल्ट मिलता है। पहली बार में ही आप देखकर हैरान हो जाओगे, इतना कमाल का रिजल्ट मिलेगा। साथ ही में इसकी बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। बस आपको इस बात का ध्यान रखना है, पंद्रह दिन से इसे ज़्यादा यूज़ नहीं करना है और बॉटल को आपको फ्रीज के अंदर यूज़ करने के बाद ज़रूर रखना है। पंद्रह दिन बाद फिर से बनाइए, फ्रेश बनाइए, फ्रेश यूज़ कीजिए। मुझे खुद इतना कमाल का रिजल्ट मिला है, आपको भी ज़रूर मिलेगा। बस आपको सारी चीज़ों को अच्छे से फॉलो करना पड़ेगा। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।